नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर Swara Unacademy Classes पर। जैसा कि आपको दिख रहा है कि UP board NCERT गणित कक्षा 10 वास्तविक संख्याएं प्रश्नावली 1.3, यानी इसके पहले भी कुछ वीडियोस आ चुके हैं जिन्हें आपको पढ़ना है तो आप इस इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, डायरेक्टली आपको लिंक मिल जाएगा, या आप प्लेलिस्ट में चले जाइए वीडियो को पढ़ने के लिए, तो वहाँ class tenth UP board class tenth के नाम से प्लेलिस्ट है, उसमें आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप पढ़ सकते हैं। आइए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। आज हमें पढ़ना है 1.3 प्रश्नावली में, और इसमें आप देख रहे हैं कि अपरिमेय संख्याओं के बारे में हमें यहाँ पर पढ़ना है। अब अपरिमेय संख्याएं कौन सी होती हैं उनके बारे में हमको यहाँ पढ़ना है। तो वास्तविक संख्याएं जो बनती हैं, यानी हम यहाँ देखिए लिखा है परिमेय और अपरिमेय संख्याएं जो है मिलकर वास्तविक संख्याएं मिलती हैं। यानी अगर हम सीधे शब्दों में बात करें तो आपको हम बता सकते हैं कि कि परिमेय संख्याएं जो होती हैं, परिमेय और प्लस अपरिमेय, दोनों संख्याओं को अगर हम मिला दें तो ये दोनों संख्याएं जो हैं मिलकर वास्तविक संख्याएं बना लेती हैं। यानी ये वास्तविक संख्याएं बना देती हैं। दोनों संख्याओं को अगर हम मिलाएंगे तो ये वास्तविक संख्याएं बना देंगी। ये चीज़ होती है इसमें। तो आइए शुरू करते हैं वास्तविक संख्याएं के। तो सीधा सा हम अगर यहाँ पर देखने की कोशिश करें तो क्या मिलेगा हमें, देखिए यहाँ पर कौन-कौन सी वास्त हमारी अपरिमेय संख्याएं होती हैं। तो अपरिमेय संख्याओं को पहले से हम पढ़ लेते हैं कि जिनको हम p बटे q के रूप में ना लिख सकें। सीधा सा हम कह सकते हैं जो p बटे q के रूप में ना लिखी जा सके, ना लिखी जा सके, आप सीधे शब्दों में समझ लीजिए, उन्हें हम कहेंगे कि वो अपरिमेय संख्याएं कहलाती हैं। जिस उदाहरण के रूप में जैसे रूट दो है, उदाहरण आपके दिए हैं, रूट तीन दिया है, रूट जो है छः हो सकता है। इस तरीके से बहुत सारी संख्याएं हो सकती हैं, दशमलव की सारी संख्याएं हो सकती हैं, ज़ीरो वन वन, इस तरीके से संख्याएं हो सकती हैं। यहाँ पर आपको कुछ उदाहरण भी दिए गए हैं, देखिए आप यहाँ उदाहरण देख सकते हैं। रूट दो है, रूट तीन है, रूट पंद्रह, पाई, यानी जो पाई आप लिखते हो ये पाई जो है अपरिमेय संख्या है इस तरीके से। लेकिन अगर इसी का मान हम बाईस बटे सात लिख दें तो ये परिमेय संख्या हो जाएगी, यानी इसका मान जो है वो परिमेय संख्या हो जाएगा, लेकिन इसको जो चिन्ह के रूप में हम लिखेंगे तो वो हमारा अपरिमेय संख्या होगा, यानी ये क्या हो जाएगी, अपरिमेय संख्या।
आप इस चीज़ को समझ लीजिए आसानी से। अब हमें लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं कि इन संख्याओं के माध्यम से, यानी इस थ्योरी के माध्यम से हम आपकी प्रश्नावली को सॉल्व करते हैं। देखिए आपके ही बुक में एक क्वेश्चन दिया गया है, सॉल्व है क्वेश्चन, आपने करके भी इसको देखा होगा अगर पढ़ा होगा। तो देखिए इसमें लिखा गया है कि तीन रूट दो, तीन रूट जो दो है आपके पास, तीन रूट दो में क्या है उसको हमें यहाँ पर हल करना है। तो इसे हम हल करेंगे यहाँ पर, देखिए ये चीज़ है। तो इसमें इन्होंने कहा कि सबसे पहले क्या करने का तरीका जो इन्होंने बताया है, क्या करें हम सबसे पहले इसी संख्या को परिमेय संख्या मान लेते हैं। इन्होंने कहा कि ये परिमेय संख्या है, मान लिया गया, और इसके सहभाज्य खोजने की कोशिश की गई, यानी अब इसको हम सिद्ध करेंगे यहाँ पर कि ये परिमेय संख्या है। फिर इन्होंने क्या किया, देखिए इसको इन्होंने ए बटे बी के रूप में लिख दिया, कहा कि ये ए बटे बी होगी। अब जैसे ही इन्होंने तीन को बी के पास ले गए, यानी पाशांतर किया, तो आपको कुछ इस तरीके का आंकड़ा दिखेगा। अब इधर की संख्या जो है वो परिमेय संख्या है, इधर की संख्या क्या है वो अपरिमेय संख्या है। तो यानी दोनों एल एच एस और आर एच एस में क्या हो गया, देखा आपको दिख रहा होगा कि रूट दो जो है वो अभी हमने उदाहरण पढ़ा कि ये क्या है, अपरिमेय संख्या है। तो जो इसके बराबर में भी होगी वो भी तो अपरिमेय संख्या होगी, यानी जो हमने माना था वो क्या हो गया, वो उसमें विरोधाभास हो गया, उसमें हो गया विरोधाभास। तो यानी निष्कर्ष हमें क्या निकला कि ये पूरी की पूरी संख्या क्या होगी, अपरिमेय संख्या होगी। बिल्कुल हूबहू यही सवाल आपको अगले तीनों सवालों में यही थ्योरी का पालन करना है, बिल्कुल इसी तरीके से लगाना है। तो सबसे पहले हम चलते हैं रूट पाँच को सिद्ध करते हैं कि अपरिमेय संख्या है कि नहीं है। तो पहला पार्ट इसका है, देखिए पहले पार्ट में रूट पाँच हमें दिया गया है। तो रूट पाँच को हम सबसे पहले क्या करेंगे कि हम कह देते हैं जैसे यहाँ पर कि रूट पाँच जो है हम इसको मान लेते हैं बराबर ये क्या है, समझा रहे हैं, अभी तो लिखाएंगे कि कैसे लिखते हैं वो भी बताएंगे, पहले आप समझ लीजिए। तो ये परिमेय संख्या है, मान लीजिए हमने माना कि ये परिमेय संख्या है। अब इसको हम क्या करेंगे, ए बटे बी के रूप में तो लिखेंगे इसको, इसको ए बटे बी के रूप में लिख देंगे। फिर क्या करेंगे, ए बराबर रूट पाँच बी लिख देंगे इसको, इस तरीके से इसको हम यहाँ पर लिख देंगे। और जैसे ही लिखेंगे फिर उसके बाद क्या कर देते हैं, हम यहाँ पर स्क्वायर कर देंगे। स्क्वायर कर देंगे तो स्क्वायर करने पर हमें क्या मिलेगा, ए स्क्वायर बराबर रूट पाँच बी, रूट पाँच नहीं होगा यहाँ पर, यहाँ पाँच बी स्क्वायर आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से कुछ मिलेगा। अब आप देखिए यहाँ पर जो मिलता है आपको, जो भी कोई चीज़ मिलेगी, तो अब दोनों वर्ग वर्ग हमने दोनों तरफ कर दिया, तो ए स्क्वायर जो होगा वो पाँच से विभाज्य होगा, जो ए होगा वो पाँच से विभाज्य हो जाएगा और ए भी पाँच से विभाज्य होना चाहिए। यानी अगर हम देखो यहाँ क्या है, ए स्क्वायर क्या है, पाँच के गुणनखंड के रूप में देख रहे हैं, यानी इसको हम क्या कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से भी तो लिख सकते हैं। यानी ए जो है वो पाँच से विभाज्य हो जाएगा, पूरा का पूरा जो है विभाजित हो जाएगा, ऐसा कह सकते हैं हम इस समीकरण के माध्यम से। तो इस प्रकार जब हम कह सकते हैं कि ए स्क्वायर जो हमारा है वो पाँच से विभाज्य हो जाएगा। अगर आप समझिए, अगर ये पाँच से विभाज्य हो जाता है तो इस स्थिति में ए भी पाँच से विभाज्य हो जाएगा। तो इस स्थिति में अगर हम मान लें कि कोई पूर्णांक जो है पाँच बी स्क्वायर की जगह पर सी लिख दें तो हम क्या मिलेगा हमको, ए बराबर पाँच सी होगा। सी जो हमारा है वो एक पूर्णांक है, यानी ये जो सी है इसे हम एक पूर्णांक मान लेंगे, यहाँ पर ये पूर्णांक हो जाएगा। तो इस स्थिति में हम देख सकते हैं यहाँ पर, देखिए फिर से हमको क्या करना होगा, इसको हम वर्क कर देते हैं और देखते हैं कि क्या ये चीज़ सही हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी। अब दोनों को बराबर रखेंगे। अब यहाँ जैसे हमने वर्क किया दोनों तरफ, तो हमको क्या मिलेगा, इस जगह पर जैसे भी हमने वर्क किया इसको, तो हमें पहले वाले समीकरण में रखेंगे, जो ये पहले, इसके पहले वाली हमने रूट पाँच के रूप में लिखी थी, तो वहाँ रखेंगे तो यहाँ पाँच सी का वर्ग कर देते हैं और यहाँ हमें क्या मिला है, पाँच रूट बी था, इसे हम वर्क कर देंगे। और जैसे ही दोनों को वर्क करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो हमें मिलेगा वो पाँच सी का वर्ग मिलेगा और यहाँ पर बी स्क्वायर मिल जाएगा। अब इस स्थिति में आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर जो यहाँ पर आएगा ये पच्चीस आ जाएगा, सी पाँच रखा था हमने, तो इस तरीके से जो मिलेगा, अब देखिए ये और यहाँ भी तो पाँच होगा, ये पाँच होगा, ये पाँच से आके डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ पर पाँच सी स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर बचेगा, इस तरीके से कुछ बचेगा। अब यहाँ कह सकते हैं कि जो बी होगा स्क्वायर वो पाँच से विभाज्य होगा। आप समझ लीजिए पहले, फिर लिखने के लिए हम स्लाइड आपको देंगे, आप आसानी से लिख सकेंगे। तो ये हो जाएगा। अब इस स्थिति में आप देख सकते हैं कि पाँच बी को भी विभाज्य करता है, यानी पाँच जो है ये बी को भी विभाज्य करता है और ए को भी विभाज्य करता है, जो हम पहले सिद्ध कर चुके हैं। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं कि पाँच दोनों संख्याओं को ए और बी ए और बी दोनों को विभाजित करता है तो इस प्रकार क्या हो सकता है कि ए और बी एक साझा गुणनखंड पाँच है, यानी ए और बी जो है साझा गुणनखंड पाँच होगा। परंतु ऊपर हमने माना था कि ए और बी सह अभाज्य हैं, ये तो हमने जो निकाला वो क्या निकाला कि ये साझा गुणनखंड निकले, यानी ये क्या निकले, ये निकले साझा गुणनखंड निकले। लेकिन हमने माना क्या था, हमने माना था उन्हें सह अभाज्य के रूप में। तो यहाँ पर क्या हो गया, जो हमने माना वो नहीं निकला, यानी हमारी जो मान्यता थी वो परिमेय संख्या थी जो कि हम गलत हो गए। तो जब गलत हो गए तो यानी ये क्या हो जाएगा, रूट पाँच जो होगी वो एक अपरिमेय संख्या हो जाएगी। इस तरीके से इस सवाल को हम लगाएंगे। अब आप देख लीजिए, यहाँ हमने जो है लिखने की कोशिश की है और आपको स्लाइड के माध्यम से समझाने की कोशिश की है। आप यहाँ पर आसानी से समझ सकते हैं जो भी चीज़ें आपको यहाँ समझाई गई। कल्पना कीजिए, मान लीजिए कि आपको एक परिमेय संख्या ना होकर आपने देखो इसे परिमेय संख्या माना। आप नोटबुक में कैसे लिखेंगे वो चीज़ यहाँ पर हमने लिख रखी है। और Q बराबर not zero होना चाहिए और P और Q एक पूर्णांक नंबर होना चाहिए। और P और Q के रूप में जो हमने माना तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ इस तरीके से चीज़ों को हम लिख सकते हैं। हमने जैसे वहाँ A और B मान के कर दिया था, यहाँ पर हमने जो लिखा है वो P बटे Q के रूप में लिख दिया है। तो ये चीज़ आपने देखा कि हमने मान लिया। और फिर उसके बाद क्या है, यहाँ जैसे ही हमने इसको माना और यहाँ क्या है, फिर इसको बराबर में लिखा और जैसे ही बराबर में लिखा उसके बाद हमने वर्क कर दिया दोनों तरफ। अब ये देखा कि पाँच से विभाज्य हो जाएगा, ये भी पाँच से विभाज्य हो जाएगी। इसी तरीके से हमने इसको एक आर के रूप में, हमने वहाँ सी के रूप में मान लिया था। तो यहाँ पर क्या मिलेगा आपको, देखिए वर्क करने के बाद क्या मिलेगा कि दोनों को 25 के हो जाएगा और फिर डिवाइड होने के बाद एक क्यू भी क्या हो जाएगा, पाँच से विभाज्य हो जाएगा। और जब पाँच से विभाज्य हो जाएगा तो आप जानते हैं कि इस जगह पर कि पाँच से विभाज्य होने के बाद आपको क्या मिलेगा, ये एक सह यानी जो हमारे सर्वनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड के रूप में मिल जाएगा, यानी पाँच से P भी विभाजित और Q भी विभाजित, आप समझ लीजिए। तो दोनों चीज़ें समाजित हो जाएंगी। तो इसके वजह से आप क्या कर सकते हो, लिख सकते हो आगे कि ये एक विरोधाभास है, यहाँ पर ये एक विरोधाभास है, और क्योंकि हमारी मान्यता के अनुसार P और Q के अतिरिक्त एक के अतिरिक्त और कोई अभाज्य गुणनखंड सर्वनिष्ठ नहीं होगा, जबकि हमने जो निकाला वहां पर पाँच भी एक और निकल रहा था, यानी पाँच हमने, और यहाँ जबकि एक ही होना चाहिए था। तो इस स्थिति में ये पाँच जो होगी रूट पाँच वो परिमेय संख्या है ये असंगत एक त्रुटिपूर्ण होगा, जिसके लिए हम इसको क्या कहेंगे, ये एक अपरिमेय संख्या ही होगी। इस तरीके से आप दो स्लाइड के माध्यम से इसे आसानी से लिख सकते हैं अपनी नोटबुक में, और आपकी समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं इसी तरीके, इसी पैटर्न पर आपको फॉलो करके दिखाते हैं अगला सवाल, जो आपका सवाल लिखा हुआ है। यहाँ सवाल आपके पास जो है, यहाँ मिसप्रिंट है थोड़ी सी, इस जगह पर सवाल में छपने में हो गई है, लिखने में। ये तीन प्लस दो रूट पाँच है, ये चीज़ आप समझ लीजिए। इस जगह पर जो सवाल आपका है तीन प्लस रूट दो, दो रूट पाँच है। अब देखिए इसी चीज़ को क्या करेंगे, यहाँ पर हम ए बाई बी के रूप में मान लेंगे, ए बाई बी के रूप में मान लेंगे। जैसे ही इसको हम ए बाई बी के रूप में मानेंगे तो आप देखिए, आपको हम दिखाते हैं यहाँ पर कि क्या हो सकता है। यहाँ जैसे हमने माना, अब यहाँ पर पक्षांतर लेंगे तो यहाँ हमें क्या मिलेगा, देखिए इस जगह पर मिलेगा ए बटे बी बराबर जो है हमारे पास आएगा ए बटे बी लेंगे और इस तीन को इधर ले आएंगे, बराबर आपको क्या मिलेगा, आप समझिए जो हम लिख रहे हैं उसको देखिए ध्यान से, और यहाँ मिलेगा टू रूट पाँच मिलेगा। अब ये संख्या जो आपके समक्ष आ गई है, इसको इन्होंने इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं, तीन बी बटे बी बराबर दो रूट पाँच लिख सकते हैं। अब इस दो रूट पाँच को भी आप चाहो तो इधर ले आओ, दो रूट पाँच को भी आप दो रूट को भी दो को भी इधर हम ला सकते हैं। तो देखिए आपके समक्ष क्या आ गया, यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके के समीकरण बन जाएगी। अब हम जानते हैं कि ए बी और थ्री और टू ये सब के सब पूर्णांक हैं, सारे के सारे पूर्णांक हैं, और रूट पाँच हम जानते हैं कि ये एक जो है पूर्णांक नहीं है, तो यानी इस स्थिति में रूट पाँच जो कि हो जाएगा वो अपरिमेय संख्या हो जाएगी। तो दोनों संख्याएं आपस में बराबर यहाँ दिख रही हैं, तो इसलिए जो हमने माना था वो संख्या परिमेय संख्या नहीं होगी, यानी उसमें विरोधाभास हो गया और रूट पाँच जो सिद्ध हो गया वो क्या हो गया, वो अपरिमेय संख्या सिद्ध हो जाएगा। इसलिए हम पूरी संख्या को क्या कहेंगे कि ये एक अपरिमेय संख्या होगी। अपरिमेय संख्या को हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, ये आपको हमने शुरुआत में ही बताया था। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल में देखिए यहाँ वही सेम चीज़ फिर करनी है। यहाँ एक बटे रूट दो दे दिया है, सेवन रूट फाइव दे दिया है, सिक्स प्लस रूट टू दे दिया है, सब में वही चीज़ करनी है। यहाँ क्या किया गया, यहाँ हमने ऊपर नीचे रूट दो से इसको सबसे पहले मल्टीप्लाई कर दिया है। देखिए मल्टीप्लाई कर देंगे तो कुछ हमको इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा, यानी हम लिख सकते हैं एक बटे दो और रूट दो को अलग करके इस तरीके से यहाँ लिखा जा सकता है। आप समझिए, तो इस जगह पर क्या होगा कि एक बटे रूट दो एक परिमेय संख्या है और यहाँ पर जो आप लिखोगे ये हमने परिमेय संख्या के रूप में इसको माना है। अब ये जब मानेंगे तो मानने पर क्या लिखते हैं, उसे हम एक बटे रूट दो और यहाँ रूट दो बराबर ए बटे बी लिख देते हैं। जब बी लिख देते हैं इस जगह पर तो इस में सह अभाज्य पूर्णांक खंड के रूप में आएगा और बी हमारा कभी जीरो नहीं होना चाहिए। ये चीज़ हम यहाँ पर मेंशन करते हैं। तो देखिए इस जगह पर क्या मिलेगा, आप जैसे ही पाशांतर लोगे तो कुछ इस तरीके की समीकरण आपको मिलेगी। अब यहाँ आप क्या कह सकते हो, ए और बी और दो एक पूर्णांक होंगे, पूर्णांक होंगे तो ये परिमेय संख्या है। इसको हम क्या कह देंगे कि ये परिमेय संख्या है। लेकिन जो रूट दो बच रहा है हमारे पास, ये रूट दो बच रहा है, ये एक परिमेय संख्या नहीं होती, इसलिए यहाँ पर विरोधाभास हो जाएगा। तो हमारी जो कल्पना थी वो गलत थी और ये संख्या क्या हो जाएगी, अपरिमेय संख्या हो जाएगी। तो अब मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं अगले पार्ट की तरफ, सात दशमलव सात रूट पाँच की तरफ। सेम चीज़ सब में वही काम करना है, इसलिए हमने स्लाइड बना दी है जिससे आप आसानी से लिख सके। सब में एक ही काम करना है। सबसे पहले पी बटे क्यू या ए बटे बी जैसा आप चाहें मान सकते हैं। फिर उसके बाद उन दोनों को यहाँ रूट दिखे वहाँ स्क्वायर आप कर सकते हैं, या नहीं कोई नंबर है तो आप उसका पक्षांतर कर सकते हैं। तो इस रूप में देखिए आप लिख सकते हैं यहाँ। अब यहाँ पर P हो गया, Q हो गया और सेवन हो गया, ये तीनों अंक क्या हो गए, ये पूर्णांक हो जाते हैं। अब ये पूर्णांक हो जाएंगे, इस तरफ क्या बचा, एक तरफ रूट पाँच बचा। अब रूट पाँच हम जानते हैं कि ये परिमेय संख्या नहीं होती, ये अपरिमेय संख्या होगी, तो यानी परिमेय संख्या ये नहीं है। तो यहाँ पर हमारा जो हमने माना वो विरोधाभास हो गया और इसलिए असंगत हो गई, तो ये संख्या क्या होगी, अपरिमेय संख्या होगी। सेम चीज, यानी बार बार आपको जो भी संख्याएं दी जाएं उनको एक तरफ ले आइए सबसे पहले, और जो रूट की बचे उसे आप अलग कर दीजिए। जैसे यहाँ देखिए इस वाले सवाल में यहाँ छः प्लस रूट दो है, इसको हमने पी बटे क्यू के रूप में माना और ये चीज़ हमने लिख दी। अब जैसे हमने माना छः को हम इस तरफ ले आए, रूट दो बचा। अब वही सेम चीज़, ये तो हमारी परिमेय संख्या हो गई क्योंकि हमने माना था उसको पी बटे क्यू के रूप में, लेकिन जो रूट दो है वो असंगत है, यानी वो परिमेय संख्या हमारे हिसाब से तो पर जो हमने माना उस हिसाब से परिमेय संख्या होनी चाहिए थी, लेकिन परिमेय संख्या तो वो है नहीं। तो जब परिमेय संख्या है नहीं तो यहाँ क्या हो जाएगा, असंगत हो जाएगा, अमान्य हो जाएगा। तो ये हमारी जो हमने कल्पना की, यानी हमने जो माना था वो गलत माना था, यानी जो हम मान के चल रहे थे सिद्ध करने के लिए वो गलत था। तो यानी जब गलत था तो परिमेय की नहीं है वो, तो क्या हो जाएगी, वो अपरिमेय संख्या हो जाएगी। तो इस स्थिति में क्या हम लिख सकते हैं कि ये एक अपरिमेय संख्या होगी। तो इस तरीके से ये आपकी एक्सरसाइज थी जिसे आपने सॉल्व कर लिया। आप इससे रिवाइंड करके यानी रिवर्स करके फिर से आप दोबारा वीडियो को देख सकते हैं, कई बार देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस जब विद्यालय बंद हैं तब आप आसानी से अपने घरों पर, कोचिंग संस्थान सभी बंद हैं, आप घर पे आराम से निःशुल्क पढ़ते रहिए, जिससे आपकी बोर्ड क्लासेस की तैयारियां होती रहें। और आप यही सिर्फ बोर्ड क्लासेस की ही नहीं है, इसमें आपको छोटी कक्षाओं की नौ, दस, नौ की, आठ की और सात की, बाकी कक्षाओं की भी आपको इस पर मिलेगी मैथ्स। आप आसानी से पढ़ सकते हैं हमारे प्लेलिस्ट में जाकर, जहां पर सारे वीडियोस आपको मिलेंगे और रोज़ नए वीडियो के साथ हम उपस्थित होते रहेंगे। पढ़ते रहिए, बस आप अपने विद्यालय का नाम, अपने स्थान का नाम अवश्य लिखते रहिए जहां पर आप पढ़ते हैं, जिस संस्था में आप पढ़ते हैं, जिससे हमें पता चलता रहे कि आप कहाँ पढ़ रहे हैं। इसी के साथ धन्यवाद और thanks.